प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
12 मार्च मंगलवार। पहला पाठ नबी एजेकियल का ग्रंथ, अध्याय सैंतालीस, पद संख्या एक से नौ और बारह। स्वर्गदूत मुझे मंदिर के द्वार पर वापस ले आया। वहाँ मैंने देखा कि मंदिर की देहली के नीचे से पूर्व की ओर जल निकलकर बह रहा है, क्योंकि मंदिर का मुख पूर्व की ओर था। जल बेदी के दक्षिण में मंदिर के दक्षिण पार्श्व के नीचे से बह रहा था। स्वर्गदूत मुझे उत्तरी फाटक से बाहर बाहर घुमाकर पूर्व के फाटक तक ले गया। वहाँ मैंने देखा कि जल दक्षिण पार्श्व से टपक रहा है। उसने हाथ में माप की डोरी लेकर पूरब की ओर जाते हुए एक हजार हाथ की दूरी नापी। तब उसने मुझे जलधारा को पार करने को कहा। पानी टखनों तक था। उसने फिर एक हजार हाथ नाप कर मुझसे जलधारा को पार करने को कहा। पानी घुटनों तक था। उसने फिर एक हजार हाथ नाप कर मुझसे जलधारा को पार करने को कहा। पानी कमर तक था। उसने फिर एक हजार हाथ की दूरी नापी। अब मैं उस जलधारा को पार नहीं कर सकता था। पानी इतना बढ़ गया था कि तैर कर ही उसे पार करना संभव था।
उसने मुझसे कहा, मनुष्य के पुत्र, क्या आपने देखा? तब वह मुझे ले गया और बाद में उसने मुझे फिर जलधारा के किनारे पर पहुँचा दिया। वहाँ लौटने पर मुझे जलधारा के दोनों तटों पर बहुत से पेड़ दिखाई पड़े। उसने मुझसे कहा, यह जल पूरब की ओर बहकर अराबा घाटी तक पहुँचता और समुद्र में गिरता है। यह उस समुद्र के खारे पानी को मीठा बना देता है। यह नदी जहाँ कहीं गुजरती है, वहाँ पृथ्वी पर विचरने वाले प्राणियों को जीवन प्रदान करती है। वहाँ बहुत सी मछलियाँ पाई जाएगी, क्योंकि यह धारा समुद्र का पानी मीठा कर देती है और जहाँ कहीं भी पहुँचती है जीवन प्रदान करती है। नदी के दोनों तटों पर हर प्रकार के फलदार पेड़ उगेंगे। उनके पत्ते नहीं मुरझाएँगे और उन पर कभी फलों की कमी नहीं होगी। वे हर महीने नए फल उत्पन्न करेंगे, क्योंकि उनका जल मंदिर में आता है। उनके फल भोजन और उनके पत्ते दवा के काम आएँगे। यह प्रभु की वाणी है।
संत यूहन्ना के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय पाँच वाक्य संख्या एक से लेकर सोलह तक। इसके कुछ समय बाद ईसा यहूदियों के किसी पर्व के अवसर पर यरूशलेम गए। यरूशलेम में भेड़ फाटक के पास एक कुंड है जो इब्रानी भाषा में बेतसेदा कहलाता है। उसके पाँच मंडप हैं। उनमें बहुत से रोगी, अंधे, लंगड़े और अर्धांग रोगी पड़े हुए थे। वे पानी के लहराने की राह देख रहे थे, क्योंकि प्रभु का दूत समय-समय पर कुंड में उतरकर पानी हिला देता था। पानी के लहराने के बाद जो सबसे पहले कुंड में उतरता था, चाहे वह किसी भी रोग से पीड़ित क्यों ना हो, अच्छा हो जाता था। वहाँ एक मनुष्य था जो अड़तीस वर्षों से बीमार था। ईसा ने उसे पड़ा हुआ देखा और यह जानकर कि वह बहुत समय से इसी तरह पड़ा हुआ है, उससे कहा, क्या तुम अच्छा हो जाना चाहते हो? रोगी ने उत्तर दिया, महोदय, मेरा कोई नहीं है जो पानी के लहराते ही मुझे कुंड में उतार दे। मेरे पहुँचने से पहले ही उसमें कोई और उतर पड़ता है।
ईसा ने उससे कहा, उठकर खड़े हो जाओ, अपनी चारपाई उठाओ और चलो। उसी क्षण वह मनुष्य अच्छा हो गया और अपनी चारपाई उठाकर चलने फिरने लगा। वह विश्राम का दिन था, इसलिए यहूदियों ने उससे जो अच्छा हो गया था कहा, आज विश्राम का दिन है, चारपाई उठाना तुम्हारे लिए उचित नहीं है। उसने उत्तर दिया, जिसने मुझे अच्छा किया उसी ने मुझसे कहा, अपनी चारपाई उठाओ और चलो। उन्होंने उससे पूछा, कौन है वह जिसने तुमसे कहा, अपनी चारपाई उठाओ और चलो? चंगा किया हुआ मनुष्य नहीं जानता था कि वह कौन है, क्योंकि उस जगह बहुत भीड़ थी और ईसा वहाँ से निकल गए थे। बाद में मंदिर में मिलने पर ईसा ने उससे कहा, देखो तुम चंगे हो गए हो, फिर पाप नहीं करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम पर और भी भारी संकट आ पड़े। उस मनुष्य ने जाकर यहूदियों को बताया कि जिन्होंने मुझे चंगा किया है वह ईसा है। यहूदी ईसा को इसलिए सताते थे कि वे विश्राम के दिन ऐसा काम करते थे। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज के दोनों पाठ में जल के विषय में हमें बताया गया है। जल जीवनदायी होता है। जल जहां उपस्थित होता है वहां भूमि हरियाली होती है, वहां का जनजीवन सुखमय होता है। और ऐसा ही कुछ बातों को हमारे सामने दोनों पाठों के द्वारा रखा गया है कि ईश्वर जल की भांति हमारे जीवन में विद्यमान रहता है। ईश्वर का सानिध्य, ईश्वर का प्रेम, ईश्वर की दयालुता और कृपा हमारे जीवन में जल की भांति रहती है, जो हमें सिंचित करती है, हमारे जीवन को स्फूर्ति से भरती है, हमारे जीवन को समृद्ध बनाती है। आज का पहला पाठ नबी एजेकियल के ग्रंथ से लिया गया है, जहां पर हम लोग देखते हैं कि नबी एजेकियल एक नए मंदिर के विषय में अपनी दिव्य दृष्टि को देखता है। इस नए मंदिर की खास बात है, पहली बात है कि उस मंदिर में ईश्वर की उपस्थिति सदैव बनी रहेगी।
दूसरी बात है, जब ईश्वर स्वयं सदैव वहाँ उपस्थित होते हैं तो ईश्वर का प्रेम, अनुग्रह और आशीष उस मंदिर में लगातार बहती रहेगी और उसी का उपमा यहाँ पर जल के द्वारा दिया गया है। नबी एजेकियल अपने दिव्य दृष्टि में देखता है कि मंदिर के चारों ओर भरपूर जल है और उसी जल को वह महसूस करता है विभिन्न स्तर पर जा करके, और वह जल और कोई नहीं, ईश्वर स्वयं है जो अपनी उपस्थिति से सर्वत्र समृद्धि से भर देता है, चारों ओर के जीवन को नवीनीकृत कर देता है। और इसी बात को नबी एजेकियल अपनी दिव्य दृष्टि के विषय में हमारे सामने रखते हैं। नबी एजेकियल के दिव्य दृष्टि में हम देखते हैं कि जल की दो विशेषताओं के बारे में वह अपनी बातों को हमारे सामने रखते हैं। पहली बात है कि यह जल है जो बहते हुए समुद्र में गिरता है, और हम जानते हैं कि समुद्र का पानी खारा होता है, लेकिन यहाँ पर नबी एजेकियल देखते हैं और हमें बताते हैं कि जैसे ही यह जल समुद्र में गिरता है, क्योंकि यह जल मीठा है, समुद्र के खारे जल को बदल देता है। दूसरी बात है कि यह जल जहाँ भी जाती है वहाँ पर हरियाली और समृद्धि लेकर आती है। हम वचन में पढ़ते हैं, यह उस समुद्र के खारे पानी को मीठा बना देता है। यह नदी जहाँ कहीं गुजरती है वहाँ पृथ्वी पर विचरने वाले प्राणियों को जीवन प्रदान करती है। वहाँ बहुत सी मछलियाँ पाई जाएँगी, क्योंकि यह धारा समुद्र का पानी मीठा कर देती है और जहाँ कहीं भी पहुँचती है जीवन प्रदान करती है। यह जल जीवनदायी जल है। यह जल नए जीवन को विकसित करने में सामर्थ्य है। और इसी के विषय में हम संत यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय सात वाक्य संख्या सैंतीस से लेकर अड़तीस के बीच में पढ़ते हैं, जहाँ पर स्वयं प्रभु यीशु इसी जल के विषय में साक्ष्य देते हुए लोगों से कहता है, यदि कोई प्यासा हो तो वह मेरे पास आए, जो मुझ में विश्वास करता है वह अपनी प्यास बुझाए, जैसा कि धर्म ग्रंथ में लिखा है, उसके अंतःस्थल से संजीवन जल की नदियाँ बह निकलेंगी। एक ऐसी जलधारा ईश्वर के हृदय से बह निकलेंगी जो सर्वत्र समृद्धि को लेकर आएगी।
सर्वत्र नवजीवन को लेकर आएगी। और उसी के बारे में प्रभु यीशु यहाँ पर लोगों से कहते हैं कि यदि कोई प्यासा है, यदि कोई अपने जीवन में परिवर्तन लेकर आ, लेकर, यदि कोई अपने जीवन में परिवर्तन लेकर आना चाहता है, यदि कोई अपने जीवन को ईश्वरमय प्रभुमय बनाना चाहता है, तो वह उसके पास आए और उस जल को ग्रहण कर अपने में परिवर्तन को महसूस करे। और यही परिवर्तन नबी एजेकियल हमें देते हैं इस चालीसे के काल पर। चालीसे का काल हमारे लिए ईश्वर के प्रेम को, ईश्वर की दयालुता को गहन रूप से अनुभव करने और उसके लिए अपने जीवन को समर्पित करने का एक पवित्र समय होता है। हम अपने जीवन के हर एक कार्य को प्रभु की उसी दयालुता से परखने की कोशिश करते हैं और जब हम प्रभु के प्रेम को समझने लगते हैं तो एजेकियल की भांति हम अपने चारों ओर ईश्वर के उपस्थिति को महसूस करने लगते हैं, ईश्वर के प्रेम को महसूस करने लगते हैं और उसी ओ और उसी प्रेम से ओतप्रोत होकर हम अपने आप के जीवन को जीने लगते हैं। आज के सुसमाचार में संत यूहन्ना एक ऐसी जलधारा के विषय में, एक ऐसे जल के कुंड के विषय में कहता है जहां पर ईश्वर की उपस्थिति होती है और जहां पर जो भी रोगी जाता है, उसे स्पर्श करता है, उसके संपर्क में आता है, उसे स्वास्थ्य लाभ मिलता है। यहाँ पर संत यूहन्ना हमारे सामने एक ऐसे व्यक्ति को रखते हैं जो लगातार 38 वर्षों से उसी की प्रतीक्षा कर रहा था कि वह कब चंगा हो जाए। और इसी बीच यीशु उसके जीवन में आते हैं और उनका जीवन परिवर्तन हो जाता है। यीशु स्वयं जीवनदायी जल के रूप में उस मनुष्य के जीवन में आते हैं और उसका जीवन को बदल देते हैं। उसके जीवन में एक नई ऊर्जा आ जाती है, उसके जीवन में एक नई स्फूर्ति आ जाती है। हम देखते हैं कि इस पाठ के द्वारा तीन बातें हमारे सामने आती हैं। पहली बात है कि हमें अपने जीवन में एक दूसरे का और एक दूसरे की सहयोग की आवश्यकता होती है। हम देखते हैं कि यह मनुष्य 38 वर्षों से पड़ा हुआ होता है और जब यीशु यह जान जाता है कि कितने लंबे समय से यह मनुष्य अपने चंगाई की राह देख रहा है, उससे पूछता है, क्या तुम चंगा हो जाना चाहते हो? तो उस मनुष्य का सबसे पहला उत्तर यह नहीं होता है कि मैं चाहता हूं या नहीं, लेकिन सबसे पहले वह मनुष्य क्या, क्या कहता है, महोदय मेरा कोई नहीं है जो पानी के लहराते ही मुझे कुंड में उतार दे।
यहाँ पर वह बीमार मनुष्य अपनी व्यथा को दर्शाता है कि वह अकेलापन का शिकार है। उसके जीवन में कोई और नहीं है जो उसका साथ दे, जो उसके दुख में उसका साथ दे, उसकी हिम्मत बढ़ाए, उसे ढाढ़स दे। और इस बात से यीशु भली भांति परिचित थे और इसलिए बाद में यीशु उनसे कहते हैं, उठो और चलो, उठकर खड़े हो जाओ और अपनी चारपाई उठाओ और चलो। और उसी सामर्थ्य से उसे स्वास्थ्य लाभ होता है। यहाँ पर प्रभु यीशु इस बात को हमारे सामने रखना चाहते हैं कि हम और हमारे जीवन में हमें एक दूसरे की सहयोग की आवश्यकता होती है। प्रार्थना करने में, अपने जीवन को जीने में, समस्याओं के समाधान ढूँढने में, चुनौतियों को स्वीकार करने में और ईश्वर के अनुग्रह को पाने में भी दूसरे लोगों की आवश्यकता और उनके सहयोग की जरूरत होती है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि यीशु की सानिध्य हमें आशापूर्ण जीवन से भर देती है। जैसे ही यीशु उस बीमार मनुष्य के पास आते हैं, उसके जीवन में एक नई आशा जाग जाती है। संभवतः यीशु पहले व्यक्ति होंगे जो उनसे पूछ रहे थे, क्या तुम चंगाई प्राप्त करना चाहते हो? और यही बात उसे एक आशा दी कि उसके जीवन में परिवर्तन संभव है और उसी की आशा में वह अपनी व्यथा को यीशु के पास रखता है और अंततः उसे चंगाई मिलती है। हम, मैं आश्रम में जब भी जाता हूँ तो बहुत सारे लोगों से मिलता हूँ और बहुत बार मुझे लोग यह कहते हुए मिलते हैं और मुझसे अपनी बातों को साझा करते हैं कि उनका जीवन बहुत ही विपरीत था। वे अपने विश्वास को खो चुके थे, उनके जीवन में उदासी था, निराशापन था। लेकिन जैसे ही वे आश्रम में आए, अपने जीवन को प्रभु के सानिध्य में लेकर आए, उनका जीवन बदल गया। आश्रम में आए दिन बहुत सारे लोग इसी के विषय में साक्ष्य देते हैं कि प्रभु के आने के बाद उनका जीवन बदल गया है, अब वे नए जीवन को जीने लगे हैं। या उसी जल के विषय में है जो नवजीवन देता है, जो नए जीवन को पनपने देता है, जो हमारे जीवन में परिवर्तन लेकर आता है, जो हमें, जो हम में बुराई है उससे हमें दूर करके एक नयापन देता है। और प्रभु उस बात को हमारे सामने अगले भाग में रखते हैं। तीसरा महत्वपूर्ण बात है कि पाप हमारे लिए हर एक दिन के जीवन में चुनौती देता है।
हम देखते हैं कि प्रभु यीशु उस बीमार व्यक्ति को चंगा करने के बाद एक बार फिर उसके पास आता है और उसे कहता है, देखो तुम चंगे हो गए हो, फिर पाप नहीं करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम पर और भी भारी संकट आ पड़े। जब भी हम पाप करते हैं या पाप में स्वभाव में गिर जाते हैं, हमारे जीवन में संकट आने लगता है और उसी संकट में हम दब जाते हैं। और इसका परिणाम क्या होता है कि हम प्रभु के आशीष को, कृपा को, उसकी दयालुता को हम अपने जीवन में महसूस करने में असमर्थ हो जाते हैं। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, चालीसे का यह सुअवसर प्रभु के उसी प्रेम को, प्रभु के उसी संजीवन जल को ग्रहण कर अपने जीवन में परिवर्तन लाने का एक पुण्य समय होता है। अपने पाप में स्वभाव से छूट करके एक नए जीवन में जीने के लिए हमें मदद करता है। और जरूरत है कि इस पवित्र और जरूरत है कि हम इस पवित्र समय का भरपूर लाभ उठाएँ। सबसे पहले हमें जरूरत है कि हम अपने आप के जीवन को प्रभु के सम्मुख लेकर आएँ, प्रभु के सानिध्य में लेकर आएँ और प्रभु हमारे जीवन को बदल देगा। हम स्तोत्र अध्याय तेईस वाक्य संख्या एक में पढ़ते हैं, जहाँ पर स्तोत्रकार कहता है, प्रभु मेरा चरवाहा है, मुझे किसी बात की कोई कमी नहीं होगी। और उसी को महसूस करने के लिए हमें प्रभु के सम्मुख आना है। और जैसे ही हम प्रभु के सम्मुख आते हैं, वे हमारे जीवन को जल स्रोत के पास में लगे हुए वृक्ष की भांति हरा भरा बना देते हैं, जो समय पर फल देता है, फूल देता है। आइए हम प्रभु से प्रार्थना करें कि वह हमारे जीवन को बदल दे, हमारे बुरे स्वभाव को बदलकर प्रेममय स्वभाव में बदल दे, हमारे खरे स्वभाव को बदलकर हमारे स्वभाव को अधिक से अधिक मीठा बनाए, मधुर बनाए। हे सर्वशक्तिमान पिता, हम धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, तुझसे मिले हुए हर एक वरदानों के लिए पिता धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद पिता आज के सुंदर वचन के लिए जो हमें अच्छे जीवन जीने के लिए प्रेरित कर रहा है, हमारे जीवन को आशा से पूर्ण कर रहा है। प्रभु, जिस प्रकार से हम इन वचनों के द्वारा मनन चिंतन कर रहे हैं कि तू जीवनदायी जल की भांति हमारे जीवन को सिंचित करता है। प्रभु, हम सदैव अपने जीवन को तेरे सानिध्य में लेकर आए, चाहे हम संकट में क्यों ना पड़े हों, चाहे हम पाप में स्वभाव में क्यों ना पड़े हों। प्रभु हमें बल दे, हमें सामर्थ्य दे कि हम लगातार तेरी तेरी ओर अभिमुख होकर तेरे सानिध्य में अपने आप को लाकर अपने जीवन में परिवर्तन लेकर आए, अपने स्वभाव में परिवर्तन लेकर आए, अपने जीवन शैली में परिवर्तन लेकर आए, अपनी सोच में परिवर्तन लेकर आए और एक अच्छा ख्रिस्तीय जीवन जीते हुए दूसरों के सम्मुख नमूना प्रस्तुत कर सके। हम यह प्रार्थना करते हैं हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।